Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कॉमन इंग्लिश मिस्टेक्स। कुछ ऐसे सेंटेंस होते हैं जिनका ट्रांसलेशन यदि हम ग्रामर स्ट्रक्चर के अनुसार करें तो कुछ और बनता है। जैसे कि मैं एक आम आदमी हूँ। यहाँ पे आम एक फल होता है जिसको इंग्लिश में बोलते हैं मैंगो। तो क्या इसका मतलब होगा I am a mango man? जैसे स्पाइडर मैन और बहुत सारे ऐसे मूवीज बने, Spider Man, Batman, Iron Man, तो क्या इस तरह से कोई मैंगो मैन भी होता है? पूरी दुनिया में ऐसा कोई मैंगो मैन नहीं होता है। तो इसको हम I am a mango man नहीं बोलेंगे। तो इस तरह के सेंटेंसेस में आप देखेंगे कि सेंटेंस का सेंस क्या बनता है, उसका भाव क्या है। तो यहाँ पे क्या होगा, I am a common man या I am a simple man. ठीक है, मैं एक आम आदमी हूँ, I am a simple man. जैसे कि एक डायलॉग है, don't underestimate the power of a common man. एक आम आदमी की ताकत को कम मत समझिए। तो मैं एक आम आदमी हूँ, इसका मतलब होगा I am a common man. ऐसे कुछ और सेंटेंस होते हैं जो स्टार्टिंग से इंग्लिश सीख रहे हैं ना, उनके लिए सिर दर्द बन जाता है। अरे यहाँ पे सेंटेंस भी है, मेरा सिर चक्कर खा रहा है। मेरा सिर चक्कर खा रहा है, इट माने खाना और ईटिंग मीन्स खा रहा है। तो क्या इसका मतलब ये होगा my head is eating circle? मेरा सिर यानी my head चक्कर खा रहा है, is eating circle. Grammar structure के अनुसार तो गलत ही सेंटेंस बनेगा। तो इसका सेंस के हिसाब से देखते हैं, I am feeling dizzy या I am feeling giddy, क्योंकि चक्कर खाता नहीं है भाई, चक्कर तो महसूस होता है ना। तो मेरा सिर चक्कर खा रहा है, I am feeling dizzy, ठीक है, I am feeling giddy. इसीलिए बोला जाता है कि स्पोकन इंग्लिश में डेली यूज इंग्लिश सेंटेंस की प्रैक्टिस करते रहिए। यही एक फ़ायदा है कि आपको ग्रामर से ज़्यादा लेना देना नहीं होता है। लेकिन अगर आप स्टूडेंट हैं तो भाई आपको ग्रामर तो सीखना पड़ेगा। केवल आपको इंग्लिश सीखना है तो आप केवल प्रैक्टिस से भी सीख सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, उसे बुखार आ रहा है, हिज फीवर इज कमिंग. आ रहा है तो क्या इसका मतलब होगा कि हिज फीवर इज कमिंग? नहीं, सेंस के हिसाब से he is suffering from fever, वह बुखार से पीड़ित है। He is suffering from fever या उसे बुखार आ रहा है, he is suffering from fever, क्योंकि भाई वो पीड़ित है। ठीक है, बुखार आ रहा है, इसका मतलब कमिंग नहीं होगा। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, यह पंखा बहुत तेज नाच रहा है भाई, डांस कर रहा है पंखा। नहीं दोस्तों, इसका करेक्ट सेंटेंस ये नहीं है। This fan is dancing very fast, ये गलत सेंटेंस है। तो सेंस के हिसाब से इस सेंटेंस का करेक्ट सेंटेंस जो ट्रांसलेट होता है, this fan is moving very fast, this fan is spinning very fast. इस तरह से आप सेंटेंस को बनाएंगे, क्योंकि सेंटेंस का भाई सेंस कर रहा है कि पंखा नाचता नहीं है भाई, वो तो घूमता है। तो मूव मीन्स होता है घूमना, मूविंग मीन्स घूम रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, आपको देखकर मेरा मन बाग बाग हो गया भाई, गार्डन गार्डन हो गया। ठीक है, आपको देखकर मेरा मन बाग बाग हो गया, हो गया यानी बिकेम। ठीक है, my heart is became garden garden.
My heart is became garden garden structure के अनुसार ये सेंटेंस एकदम टोटली इनकरेक्ट है। तो करेक्ट सेंटेंस क्या बनता है सेंस के हिसाब से, उसका भाव क्या है? I felt enjoyed to see you, I felt enjoyed to see you मतलब मुझे आपको देखकर बहुत आनंदित हुआ, या फिर आपको देखकर मेरा मन बाग बाग हो गया, एक ही बात है। तो इसका सेंस क्या बनता है? I felt enjoyed to see you, I felt enjoyed to see you. ऐसे बहुत सारे सेंटेंस होते हैं, आप ध्यान देना कि कब सेंस का यूज करके सेंटेंस को ट्रांसलेट करना है। दोस्तों ये थे कुछ ऐसे सेंटेंस जो हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट करने में दिक्कत है, लेकिन कुछ ऐसे सेंटेंस भी होते हैं जो इंग्लिश में सही लगते हैं और उसका हिंदी ट्रांसलेट अलग ही होता है, जिस पर भी मैंने वीडियो बनाया है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं और मैं कमेंट बॉक्स में इस वीडियो का लिंक डाल दूंगा।